गुड मॉर्निंग बच्चों, आपके पास एक्सरसाइज आठ दशमलव दो का question नंबर एक है। एक व्यक्ति के वेतन में दस प्रतिशत वृद्धि होती है। यदि उसका नया वेतन एक लाख चौवन हज़ार रुपये है तो उसका मूल वेतन आपने क्या करना है, ज्ञात करना है। तो कोई भी किसी का क्या कहते हैं वेतन, नया वेतन कैसे बनता है आपके पास मूल वेतन प्लस वृद्धि हुई राशि निकालते हैं हम, ठीक है ना। ठीक, वो आपके पास क्या देखा, एक लाख चौवन हज़ार देखा है, उसका मूल वेतन ज्ञात करना है। तो मूल वेतन हमारे पास है नहीं है, तो हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, हम उसका मूल वेतन मानेंगे। तो इसका हल आ जाएगा, माना मूल वेतन बराबर कितना, एक्स रुपये ले लिया, ठीक है। अब उसमें वृद्धि कितनी हो रही है, दस प्रतिशत हो रही है, ठीक है। तो वृद्धि हुई राशि निकालेंगे हम। तो वृद्धि हुई राशि कैसे निकालेंगे, मूल वेतन का दस प्रतिशत, तो एक्स का दस प्रतिशत तो निकाला हमने, तो एक्स गुना दस बटा सौ, तो काटा इसको, तो ये आ जाएगा एक्स बटा दस रुपये आ गया, ठीक है, एक्स बटा दस रुपये। अब उसका नया वेतन दे रखा है, तो नया वेतन कितना देखा है इंक्रीमेंट के बाद, वृद्धि मतलब जो उसका मूल वेतन था ना पहले, एक साल बाद क्या होता है आपकी वृद्धि लगती है, जिसको हम इंक्रीमेंट कहते हैं इंग्लिश में, ठीक है ना। तो वो कहता है मूल वेतन प्लस जितनी वृद्धि हुई है बराबर इन दोनों को प्लस करके क्या होता है आपका नया वेतन बनता है, जो कि कितना देखा है एक लाख चौवन हज़ार रुपये दे रखा है, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा, मूल वेतन एक्स रुपये है और प्लस जो वृद्धि हुई है आपकी वो लिखेंगे, समझ में आया। ऐसे निकालते हैं हम, क्या कहते हैं जो नया वेतन बनता है वो ऐसे मिलता है। जैसे इस साल मेरा दस हज़ार रुपये है, अगले साल मेरी क्या कहते हैं वृद्धि हुई है दस प्रतिशत, तो दस हज़ार का जो दस प्रतिशत है उसमें ऐड करके क्या बनेगा, मेरा नया वेतन बनेगा। क्लियर हो गया। तो इसी तरह से ये नया वेतन इस तरह से जो उसका मूल वेतन है पहले साल का प्लस साल, फिर अगले साल क्या होगी उसकी इतनी क्या हुई वृद्धि हुई, तो इन दोनों को जोड़ देंगे। तो इन दोनों को जोड़ने पर क्या मिलता है उसको एक लाख चौवन हज़ार रुपये मिलते हैं। क्लियर हो गया नया वेतन कैसे बनता है। अब क्या होगा, दस क्या होगा यहाँ पे एलसीएम आ गया, ठीक है, दस क्या हो गया यहाँ पे एलसीएम आ गया, तो दस गुना एक्स क्या हो जाएगा दस एक्स प्लस दस से दस कैंसिल हो गया, एक को एक्स से गुना किया एक्स बराबर कितना हो गया एक लाख चौवन हज़ार रुपये आ गया। तो यहाँ से आ जाएगा ग्यारह एक्स बटा दस बराबर एक लाख चौवन हज़ार, ठीक है। अब क्रॉस मल्टी ये दस सीधा मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ग्यारह एक्स बराबर एक लाख चौवन हज़ार गुना दस आ गया, एक्स बराबर एक लाख चौवन हज़ार गुना दस बटा कितना आ गया आपके पास ये ग्यारह, कितना आ गया ग्यारह आ गया, ठीक है। ग्यारह से काट दिया, ग्यारह कम ग्यारह कितना बच गया चार चौवालीस, ग्यारह चौके चौवालीस, कितने आ गई तीन जीरो आ गई। तो एक्स बराबर कितना आ गया चौदह हज़ार, चौदह हज़ार और एक गुना दस आ गया, तो ये आ गया चार जीरो आ गई, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, जो उसका मूल वेतन था वो कितना था एक लाख चालीस हज़ार रुपये, ठीक है। और चौदह हज़ार रुपये उसकी क्या है, वृद्धि हुई है। तो आप निकाल के भी लिखिए, एक लाख चालीस हज़ार का क्या कहते हैं दस परसेंट निकालोगे कितना आएगा आपके पास, चौदह हज़ार तो आएगा एक लाख चालीस हज़ार का। और कहते हैं एक लाख चालीस हज़ार में चौदह हज़ार जोड़ दीजिए, कितना आ जाएगा, एक लाख चौवन हज़ार आ जाएगा, ठीक है। क्लियर हो गया। सेकंड, अब जैसे आपके पास ये सेकंड question है, सेकंड question आप खुद करेंगे। सेकंड question है आपके पास, वो कमी प्रतिशत का निकालना आपने। ये आपके पास सेकंड question देखिए, ये वाला है सेकंड question आपके पास। रविवार को आठ आठ सौ पैंतालीस व्यक्ति चिड़ियाघर गए, सोमवार को केवल एक सौ उनसत्तर व्यक्ति गए। चिड़ियाघर की सैर करने वाले व्यक्तियों की संख्या में सोमवार को कितने प्रतिशत कमी हुई, कितने प्रतिशत कमी प्रतिशत आपने क्या करना है यहाँ पे निकालना है, ठीक है। तो रविवार गए, रविवार को गए व्यक्तियों की संख्या 845, सोमवार को चिड़ियाघर गए व्यक्तियों की संख्या कितनी एक सौ उनसत्तर, कमी कितनी हुई 845 माइनस एक सौ उनसत्तर निकाल देंगे। फिर कमी प्रतिशत निकालना है सोमवार को, कमी प्रतिशत बराबर क्या हो जाएगा भाई, जो आपने कमी आई है, कितनी आई है, कमी बटा 845 गुना सौ, इसको आप क्या कर लेंगे, कैलकुलेट कर लेंगे। Thank you.